नमस्ते गाइस, और आज की फाइट वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं एक न्यू राइवलरी के बारे में जो अभी कपल ऑफ डेज में बहुत आगे बढ़ चुकी है, जिधर मैं बात कर रहा हूं फेदरवेट चैंपियन ilia topuria और लाइटवेट चैंपियन islam makhachev के बारे में। तो दोनों के बीच में अभी काफी कुछ चल रहा है, जिधर इवन islam makhachev की जो टीम है वो भी बीच में पड़ चुकी है। तो बेसिकली इस वीडियो में शॉर्ट में अगर देखें कि ये राइवलरी कैसे स्टार्ट हुई और बाकी भी इसके अंदर जितनी भी चीजें हुई हैं उन सब के बारे में अगर बात करें तो ये सब स्टार्ट होता है जब ilia topuria इंस्टाग्राम पे लाइव होता है और उससे ये पूछा जाता है कि क्या वो कभी लाइट वेट डिवीजन में जाएगा, तो ilia topuria ये कहता है कि ऑफ कोर्स वो जाएगा, वो पहले भी लाइट वेट डिवीजन में जा चुका है तो वो फिर से लाइट वेट डिवीजन में जा सकता है। और इसके बाद कोई इस्लाम के बारे में पूछता है कि क्या वो islam makhachev के साथ फाइट करेगा, तो इलिया यहां पर कहता है कि why not, वो रेडी है islam makhachev के साथ फाइट करने के लिए, जिधर islam makhachev एक ग्रेट फाइटर है बट कभी कभार वो बहुत ज्यादा बोल देता है, कभी कभार वो बोलता ही नहीं है, but there is no problem, वो अपने डिफरेंसेस को सॉल्व कर सकते हैं ऑक्टागन के अंदर। अब यहां तक सब ठीक था, बट इसके बाद ilia topuria ये कहता है कि वो इस्लाम के साथ स्ट्रीट में फाइट नहीं करेगा, क्योंकि अगर वो इस्लाम के साथ स्ट्रीट फाइट करता है तो फिर उसे इस्लाम के मेडिकल बिल को चुकाना होगा, जो बेसिकली इंप्लाई करता है कि वो islam makhachev को स्ट्रीट फाइट में बीट कर देगा। तो ये सुनने के बाद इस्लाम इसका रिप्लाई नहीं देता है, बल्कि बेलेटोर लाइट वेट चैंपियन और islam makhachev का टीम मेंबर उस्मान नुरमागोमेडोव इसका रिप्लाई देता है, जहां पर वो कहता है कि इलिया उसे बताए कि उसने कब स्ट्रीट फाइट की है यूरोपियन। तो यूरोपियन कहकर बेसिकली उस्मान ilia topuria को ट्रोल कर रहा है कि वो एक यूरोपियन है तो उसने कहां पर स्ट्रीट फाइट कर ली। जिधर इसका रिप्लाई देते हुए ilia topuria कहता है कि टू बी ऑनेस्ट उसे बहुत टाइम हो गया है स्ट्रीट फाइट किए हुए, बट उस्मान का क्या हाल है ड्रग्स के साथ, क्या वो अभी भी स्टीरॉइड्स पे है। तो ऑब्वियसली यहां पर ilia topuria उस्मान नुरमागोमेडोव के वो सिक्स मंथ्स के बैन को लेकर उसे ट्रोल कर रहा है, जिधर उस्मान पॉप हुआ था एक अननोन सब्सटेंस के चलते जो अभी तक डिस्क्लोज नहीं किया गया है। और इसके बाद से स्टार्ट होता है islam makhachev के बाकी टीम मेंबर्स का भी फ्लड इन करना, जहां पर अभी तुम उनके ट्वीट्स देख रहे होंगे जिधर वो ilia topuria को बेसिकली थ्रेट कर रहे हैं कि अगर इलिया उन्हें कहीं पर भी दिखा तो वो उसका स्ट्रीट में बुरा हाल करेंगे। अब इसके बाद ilia topuria एक और बार इंस्टाग्राम लाइव पे जाता है, जहां पर अब उससे ये पूछा जाता है कि क्या वो islam makhachev को बीट कर सकता है, तो इसका रिप्लाई देते हुए ilia topuria कहता है कि वो बहुत बार बोल चुका है कि ऑफ कोर्स वो islam makhachev को बीट कर सकता है, वो रेडी है islam makhachev के साथ फाइट करने के लिए और उसकी नेक्स्ट फाइट के बाद यानी कि मैक्स हॉलोवे की फाइट के बाद वो चाहता है कि वो islam makhachev के साथ फाइट करे। ऑल्सो इसके साथ ilia topuria सारे लाइट वेट डिवीजन के टॉप फाइटर्स को वार्निंग सेंड करता है, जहां पर वो कहता है कि उसके अगेंस्ट फाइट करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा, स्पेशली लाइट वेट डिवीजन में, क्योंकि लाइट वेट डिवीजन के लिए वो जरा भी वेट को कट नहीं करेगा, तो my goodness वो कितना ज्यादा बेटर होगा। ऑल्सो इसके साथ ilia topuria ये भी कहता है कि वो सारे लाइट वेट फाइटर्स यस सारे लाइट वेट फाइटर्स को एक ही नाइट में फिनिश कर देगा। अब फाइनली इन सब के बाद islam makhachev का रिप्लाई आ जाता है, जहां पर वो भी ilia topuria को एक वार्निंग सेंड करता है, जिधर वो कहता है कि ilia topuria बहुत ओवर कर रहा है, जहां पर उसे अब कुछ हो भी सकता है। अभी तक उसने किसी को भी नहीं देखा है पर्सनल बाउंड्रीज को क्रॉस करते हुए, और ilia topuria को चाहिए कि वो अपनी वेट क्लास में ध्यान दे और ट्राई करे अपने टाइटल को एक बार भी डिफेंड करने का। तो अब यहां पर एक फाइनल रिप्लाई ilia topuria भी देता है, जिधर वो कहता है कि वो तो लाइन को क्रॉस करने की ट्राई नहीं कर रहा, but it's looking like Islam Makhachev के साथ जो किड्स हैं, यानी कि islam makhachev के टीममेट्स, वो ट्राई कर रहे हैं लाइन क्रॉस करने की, जहां पर जिसके बाद वो वापस नहीं आ पाएंगे। तो इसीलिए उन सारे किड्स को साइड पे कर देते हैं और वो दोनों एक अडल्ट्स की तरह फाइट करते हैं ऑक्टागन के अंदर 2025 में। अब to be honest Ilia Topuria के लिए मैक्स हॉलोवे की फाइट एक बहुत ज्यादा टफ फाइट रहने वाली है, बट अगर वो मैक्स हॉलोवे को बीट कर देता है वो भी बाय नॉकआउट, तो Ilia Topuria I am telling you guys एकदम से बहुत बड़ा स्टार बन जाएगा, जहां पर फिर उसकी फाइट islam makhachev के साथ हो भी सकती है। दोनों के बीच में राइवलरी बन चुकी है, तो जस्ट इमेजिन इन दोनों के बीच में जो फाइट वीक होगा वो कितना एंटरटेनिंग होगा, और फिर फाइनली जो फाइट होगी उसे भी देखने में कितना मजा आएगा। बट एज ऑफ नाउ अगर हम देखें तो ये भी बात ट्रू है कि ilia topuria को अभी चाहिए कि वो सिर्फ अभी अपनी डिवीजन में फाइट करे, अपने टाइटल को डिफेंड करने का देखे। और to be honest right now अगर मुझे बोला जाए कि ilia topuria और islam makhachev में से कौन सा फाइटर विन करेगा, तो मैं यहाँ पर islam makhachev को पिक करूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि अभी ilia topuria को बहुत कुछ है प्रूव करना, जहां पर उसकी बातों से ये भी कभी कभार लगता है कि वो काफी ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाता है, जिधर वो मैक्स हॉलोवे को बोल रहा है कि अगर उसे नॉकआउट नहीं होना है तो उसे हेलमेट पहनना होगा, वेरे सारे लाइट वेट फाइटर्स को वो एक ही नाइट में फिनिश कर सकता है, वो light weight champion Islam Makhachev को भी बीट कर सकता है। तो ये सारी बातें अभी सच में बहुत बड़ी लगती हैं, क्योंकि जैसे मैंने पहले कहा कि अभी ilia topuria को बहुत कुछ है प्रूव करने के लिए, बट यस अगर वो मैक्स हॉलोवे को सच में नॉकआउट कर देता है तो फॉर श्योर वो एक बहुत बड़ा नाम होने वाला है। और फिर जो अभी मैं बोल रहा हूं ओवर कॉन्फिडेंस, वो जस्ट लाइक उसकी अलेक्जेंडर वोल्कानोव्स्की की फाइट में हुआ, सब लोग इस ओवर कॉन्फिडेंस को कॉन्फिडेंस बोलेंगे। और अब moving on to the next update, तो अब बात करते हैं artem vakhitov के बारे में, जो किक बॉक्सिंग का एक लास्ट फाइटर है जिसने alex pereira को बीट किया था, और जो भी उसने एलेक्स के बारे में बोला है वो मैंने प्रीवियस वीडियो में कवर कर लिया था, जहां पर आर्टेम को लेकर रीसेंट अपडेट ये है कि उसने dana white की कंटेंडर सीरीज में फाइट की, जिधर वो अपनी फाइट को विन करता है बाय नॉकआउट। और क्या उसे कॉन्ट्रैक्ट मिला, तो यस उसे UFC का कॉन्ट्रैक्ट मिल चुका है। बट यहां पर एक बहुत बड़ी बात हुई है, जिधर dana white जब कॉन्ट्रैक्ट्स देने के लिए फाइटर्स को अनाउंस कर रहा था तो वहां पर वो रिवील करता है कि आर्टेम ने बहुत ज्यादा क्लिंच वर्क किया और वो बेसिकली alex pereira से एडवाइस लेता है कि क्या उसे artem vakhitov को कॉन्ट्रैक्ट देना चाहिए या फिर नहीं, जहां पर alex pereira कहता है कि फॉर श्योर artem vakhitov एक बहुत अच्छा फाइटर है और डैना को उसे कॉन्ट्रैक्ट दे देना चाहिए।
So this was an interesting fight. More clinching than I expected. Um, And you obviously got the job done. You got the finish. And uh, I actually called Alex back with me to talk about this fight and your win. Alex said you absolutely positively deserve a shot in the UFC. So uh, thank you, Alex Pereira, and get over here, Artem.
तो बेसिकली Alex Pereira की वजह से उसके राइवल यानी कि आर्टेम वहीतोव को कॉन्ट्रैक्ट मिल चुका है, जहां पर टू बी ऑनेस्ट एक बात तो Alex Pereira की माननी पड़ेगी, ये फाइटर दिल से बहुत अच्छा फाइटर है, जहां पर I don't know Alex को कैसे कोई हेट कर सकता है। आई मीन आर्टेम वहीतोव ने उसके बारे में बहुत कुछ बोला था, उसकी स्ट्राइकिंग को क्रिटिसाइज किया, उसे वन पंच फाइटर बोला, बट तब भी एलेक्स उसके लिए वाउच करता है, जहां पर उसी की वजह से आर्टेम वहीतोव को UFC का कॉन्ट्रैक्ट मिल गया। अब इसी के साथ दोनों फाइटर्स बैक स्टेज भी मिलते हैं, जहां पर आर्टेम वहीतोव यही कहता है कि वो एलेक्स को रिस्पेक्ट करता है और वो होप करता है कि फ्यूचर में वो दोनों एक बार फिर से फाइट कर सकें। ऑल्सो एलेक्स की बात लगी है तो recently Alex Pereira interim heavyweight champion Tom Aspinall की ये वाली फोटो को पोस्ट करता है, जहां पर हम देख सकते हैं कि Alex Pereira रेडी हो रहा है ऑक्टागन के अंदर एंटर करने के लिए, वेयरएज ऑडियंस में खड़े Tom Aspinall उसे स्टेयर कर रहा है। तो इस फोटो को लेकर एलेक्स कहता है कि ये उसकी फेवरेट मोमेंट्स में से एक है फाइट से पहले, और बेसिकली Tom Aspinall भी इसी चीज की स्टोरी डालता है। तो क्या ये हिंट है कि Alex Pereira हेवीवेट डिवीजन में मूव करने वाला है? फॉर श्योर Alex Pereira को ये मूव करना चाहिए, जहां पर उसके पास डेफिनेटली अपॉर्चुनिटी है वो पहला ऐसा फाइटर बनने की जो थ्री डिवीजन चैंपियन हो। बट ऑब्वियसली गिवन दैट कि उसे एक और बार लाइट हेवीवेट डिवीजन में फाइट करनी पड़ेगी, स्पेशली अगर मैगोमेड अंकलाएव UFC 308 में विन कर जाता है। So that's it for today guys. ये बेसिकली वीडियो इलिया और इस्लाम को लेकर थी। सो, अगर तुम्हें वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।